आज हम लेकर आए हैं भंडारे वाले हलवे की रेसिपी, जिसे आप इस बार कन्या पूजन के लिए बनाएँ, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। हेलो दोस्तों, welcome back to my channel. तो आज हम लेकर आए हैं नवरात्रि स्पेशल कन्या पूजन हलवा की रेसिपी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। बिल्कुल न्यू तरीके से आज हम बनाएँगे। इसके लिए हमने सूजी लिया है। सूजी को अच्छी तरह से आप साफ़ कर लीजिए। आप सूजी वाली, मोटी वाली या बारीक वाली ले सकते हैं। तो यहाँ पे बारीक वाली सूजी है, अगर मोटी वाली है तो आप एक बार मिक्सी जार में चला लीजिए और इसे एक कटोरी में हमने रख लिया है। अब यहाँ पे हम लेते हैं एक कप के करीब दूध और इसमें हम दूध पहले थोड़ा डालेंगे और थोड़ा दूध डालने के बाद सूजी में इसको हमें मिक्स करना है, जितना भी दूध है, ताकि सूजी अच्छी तरह से दूध में फूल जाए। यहाँ पे फिर थोड़ा सा हम दूध डालते हैं, फिर सूजी में अच्छी तरह से हम मिक्स करते हैं। तो यहाँ पे हमने चम्मच ले लिया है और यहाँ पे एक कप पूरा दूध हमने डाल दिया है और यहाँ पे डेढ़ कप के करीब हमने सूजी ली थी और एक कप दूध यहाँ पे हमने डाल दिया है। और सूजी देखिए अच्छी तरह से जो दूध में है मिक्स हो गई है और सूजी को दूध में भिगोने के बाद इसे हम रख देंगे एक घंटे के लिए, आधे घंटे के लिए फूलने के लिए। तो यहाँ पे जैसे दूध को हमने मिक्स किया, सूजी अच्छी तरह से दूध को सोख कर लिया। अब इसको हम ढक देते हैं और यहाँ पे आधे घंटे बाद सूजी अच्छी तरह से फूल गई है, जितना भी दूध था वो सोख हो गया। तो इसे फिर चम्मच से हम अच्छी तरह से चला देते हैं और चलाने के बाद अब इसे हम बनाना स्टार्ट करते हैं। तो अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। यहाँ पे गैस पे हम चढ़ा देते हैं नॉन स्टिक कढ़ाई और उसमें हम डालते हैं घी और इसे हम बहुत ही कम घी में आज बनाने वाले हैं। तो यहाँ पे एक ही चम्मच घी में आज हम बनाएंगे। यहाँ पे एक चम्मच हमने घी डाल दिया है। अब फिर ये जो सूजी का हमने बैटर तैयार किया है तो इसको हम डाल देते हैं। जैसे घी गर्म हो जाएगा तो यहाँ पे घी जैसे ही मेल्ट हुआ इसको हमने डाल दिया है। और इसे डालने के बाद अब हम स्पाचला लेते हैं और स्पाचला से इसको हम चलाते हुए अच्छी तरह से तोड़ लेंगे। अभी थोड़ी देर में जैसे लगेगा कि पूरी इकट्ठा हो गया है, एक ही साथ चिपक जाएगा, लेकिन जैसे जैसे इसे हम चलाते हुए तोड़ते हुए भूनेंगे ना तो इसके जितने भी सूजी के दाने होंगे बिल्कुल अलग-अलग दिखेंगे। तो यहाँ पे इसको स्पाचला से इसी तरीके से हम तोड़ते रहेंगे और इसे लगातार हम चलाते रहेंगे। तो थोड़ा सा मेहनत है, लेकिन अगर टेस्टी हलवा खाना है तो इस तरीके से आप ज़रूर बनाएं। यहाँ पे देखिए दस मिनट जैसे इसको हमने भूना, इसके जो दाने हैं बिल्कुल अलग-अलग दिखने लगे हैं, देखने में ही लग रहा है। तो इसको फिर हम तोड़ते रहेंगे। यहाँ पे जब अच्छी तरह से सूजी भी भुन जाएगी, इसके दाने अलग हो जाएंगे, तब इसमें हम डाल देंगे चीनी। तो मीठा आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। यहाँ पे दो चम्मच हमने चीनी डाली है, यानी एक कप के करीब। चम्मच जो है थोड़ा बड़ा है। और चीनी डालने के बाद फिर इसको हम मिक्स कर देते हैं सूजी में। और अब यहाँ पे हम डाल देंगे पानी। तो आप दूध या पानी कोई भी चीज़ डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमने पानी डाला है और पानी लगभग हमने डेढ़ गिलास के करीब डाला है, यानी तीन कप। और फिर इसमें एक पिंच हम कलर डाल देते हैं, फूड कलर, जैसे भंडारे वाले डालते हैं। तो यहाँ पे फूड कलर जैसे हमने डाला, देखिए इसका कलर जो भंडारे में हम हलवा खाने जाते हैं प्रसाद, बिल्कुल उसी तरीके से इसका कलर आया है और देखने में बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा था और खाने में बहुत टेस्टी बने था। तो इस नवरात्रि आप कन्या पूजन के लिए इस तरीके से हलवा बनाए, बहुत ही दानेदार बनेगा, बहुत ही टेस्टी बनेगा।
और इसे हम चलाते हुए जितना भी इसका पानी था उसको हमने सुखा लिया है। और इसे हम देखिए अच्छी तरह से चला करके पानी जो है सूख गया है, इसको हम फैला देंगे और गैस से इसको हम नीचे उतार लेते हैं। और नीचे उतारने के बाद यहाँ पे हम डाल देते हैं तड़का करछी और गैस को हम ऑन ही रखते हैं। यहाँ पे एक चम्मच घी हम इसमें डाल देते हैं और यहाँ पे भी कोई ड्राई फ्रूट वगैरह हमने डाला नहीं है तो ड्राई फ्रूट आप पहले ही तल करके डाल सकते हैं। तो यहाँ पे एक चम्मच घी में हमने यहाँ पे कुछ बादाम को बारीक काट लिया था, इसको हम डाल देते हैं और चम्मच से इसको हम चलाते हुए इसको थोड़ा सा भून लेते हैं। ड्राई फ्रूट आप कोई भी जो आपको पसंद हो डाल सकते हैं। तो यहाँ पे केवल हम बादाम डाल रहे हैं तो इलायची पाउडर तो डालना हम भूल ही गए थे तो आप डाल सकते हैं। बादाम जैसे ही अच्छी तरह से कलर चेंज हुआ तो इसको हम गैस को बंद करते हैं और इसका तड़का हम हलवे के ऊपर डालते हैं। यहाँ पे देखिए तड़का जो अच्छी तरह से जल गया था बादाम वाला तो इसको हम हलवे के ऊपर डाल देते हैं और लीजिए बंद करके बहुत ही टेस्टी लाजवाब सा ये हलवा तैयार है। और तड़का लगाने के बाद अब इसको तड़के को हम पूरे हलवे में मिक्स कर देते हैं। तो यहाँ पे फिर स्पैचुला हमने लिया और अच्छी तरह से चलाते हुए पूरे बादाम और घी को पूरे हलवे में हमें मिक्स कर देना है। इस तरीके से आप इस नवरात्रि पे हलवा बनाइए कन्या पूजन के लिए। कल ही कन्या पूजन है, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। जो भी कन्याएँ खाएँगी बहुत ही उनको पसंद आएगा और बहुत ही दानेदार बनता है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। आपके घर में सभी को पसंद आएगा। एक बार इस तरीके से आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। यहाँ पे एक कटोरी लेते हैं और कटोरी में हम हलवे को सर्व करते हैं। तो लीजिए बन करके बहुत ही टेस्टी और बहुत ही दानेदार सूजी हलवा तैयार है, बिल्कुल भंडारे की तरह। जैसे आप भंडारे में खाते हैं, देखिए देखने से एक कलर बिल्कुल वैसे ही लग रहा है। और इसे सर्व करने के बाद इसके ऊपर से कोई भी चीज़ से डेकोरेट कर सकते हैं या ऐसे ही रहने दीजिए। अब हम लेते हैं चम्मच और दिखाते हैं। तो देखिए बहुत ही मज़ेदार और टेस्टी हलवा बन करके तैयार।